the total number of injective mapping from a set with m element to a set with an element where m is less than equals to n is ठीक है ठीक है तो बिस्किली कर अपने देखें लेट से यहां पर मैं set a define करता हूं और set b define करता हूं set a में कितने element है यहां पर इसमें m element है और set b में कितने element है न element है और given क्या condition है given है कि m की value less than equals to n है बिस्किली अगर मैं यहां पर injective mapping क्या होता है one one mapping ठीक है injective mapping क्या होता है one one mapping ठीक है one की एक values of x के लिए एक domain के लिए एक ही range की value आईगी ठीक है इसमें अपने कितने element है m element है मतला M element है यहाँ पर यह value less या equal होगे ठीक है 3,4 up to गया है यहाँ पर M element ठीक है तो इसके value कम है यहाँ पर इसमें ज्यादा element है ठीक है 1,2,3,4,5,6,….N element है इसमें ज्यादा element है इसमें कम element है अब injective mapping क्या होता है injective mapping होता है कि इसका जो होगा इसका अगर mapping जिससे हो गया 2 उससे मैपने होगा 2 के लिए कोई दूसरा element होगा ठीक है अगर मैं बोलूं यहाँ पर B के element के बात करो अगर मैं 1 की matching B1 से होई है तो 2 की matching B1 से नहीं हो सकती है 2 की matching B1 से नहीं हो सकती है 3 की matching B1 से नहीं हो सकती है 2 की matching कोई let say यहां पर B2 से होगी ठीक है अब इसकी matching B2 से भी नहीं होगी इसकी matches क्या होगी B3 से इनडरैक्ली अगर बोले injected mapping के लिए क्या होना चाय जितने element इसमें है उतने element इसमें भी होने ठीक है तो अब मैं element है इसमें element है इसमें select से मैं क्या करूंगा M element select करूंगा ठीक है, B से मैं, B से पहले M element में select करूंगा ठीक है, अब इसमे M element हो गया, इसमे M element है, इस N में से मैंने M element select किया, अब क्या हो गया, M के लिए M mapping हो जागा है, अब यहाँ पर भी M element, यहाँ पर भी M element, अब इसको अपन कैसे arrange कर सकते हैं M factorial से, तो basically अगर अपन द objective mapping की बात करे, injective mapping आजएगा, यहाँ पर N C M, इस N element में से M select करें, और फिर M का M से mapping अपन कैसे करेंगे, M factorial से, ठीक है, यहाँ फिसके लिए क्या आजएगा, 11 mapping, 1 की 1 से mapping, ठीक है, तो यहाँ अपने बस N factorial upon denominator में क्या आजएगा, N minus M factorial, और क्या आजएगा, M factorial, और यहाँ इसमें cancel out हुजएगा, और final answer के जहाँ पर N factorial upon में, N minus M factorial, answer कौन सा हुजएगा, यहाँ पर option, C is the correct answer,